तो आप सबको जोहार। और यहाँ पर जो खबर निकल कर आ रही है वो है Jharkhand के स्टूडेंट्स के लिए, जिनको ये सब जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो 14 जून तक स्कूलें बंद रहने के बाद भी विद्यार्थियों को नहीं मिलेगी राहत। तो क्या ऐसी मुसीबत परेशानी आपके यहाँ पर आने वाली है और क्या-क्या सामना किस किस चीज़ का आपको करना है यहाँ पे। तो स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने अत्यधिक गर्मी पड़ने और लू को ध्यान में रखते हुए Jharkhand में संचालित सभी सरकारी और प्राइवेट स्कूलों को 14 जून तक बंद रखने का निर्देश दिया है। हालांकि सरकार के इस निर्देश के बाद भी विद्यार्थियों को राहत नहीं मिलने वाली है। जानकारी के लिए बता दें कि सचिव ने अत्यधिक गर्मी पड़ने एवं लू के मद्देनजर सभी कोटि के सरकारी और गैर सरकारी सहायता प्राप्त, गैर सहायता प्राप्त अल्पसंख्यक सहित एवं निजी विद्यालय को 14 जून 2023 तक बंद रखने का निर्देश दिया है। छुट्टी नहीं बढ़ाए जाने पर सभी स्कूलें 15 जून से ही खुल जाएंगी। रांची मौसम केंद्र की माने तो राज्य में अगले 5 दिनों के दौरान अधिकतम तापमान में कोई बहुत बड़ा बदलाव यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। मतलब मौसम जैसा का तैसा रहेगा, गर्मी जैसे पहले पड़ रही थी अभी भी वैसे ही आपको देखने को मिलेगी। यानी गर्मी में किसी भी तरीके की कोई भी कमी यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगी। मौसम केंद्र के अनुसार 15 जून और 16 जून को राज्य के दक्षिणी, उत्तर पूर्वी और निकटतम मध्य भागों में लू चलने की आशंका है। इस दौरान कई जगहों पर वज्रपात होने के साथ 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा भी चल सकती है। मौसम केंद्र के अनुसार गिरिडीह, देवघर में लू की स्थिति भयावह होगी। सिमडेगा, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिम सिंहभूम और सरायकेला खरसावां में भी इसकी स्थिति ठीक नहीं है। गढ़वा, पलामू, चतरा, हजारीबाग और कोडरमा जिला भी लू की चपेट में रहेगा। ऐसे में स्कूल खुलने पर विद्यार्थी के लू की चपेट में आने से इनकार नहीं किया जा सकता है। तो यहाँ पर इस तरीके से ये न्यूज़ निकल कर आ रही है कि भले स्कूलें 14 तारीख तक बंद रहेंगी, लेकिन इसके बाद भी स्टूडेंट्स को राहत नहीं मिलने वाली है। क्योंकि जैसा कि मैंने आपको यहाँ पर बताया कि 14 जून के बाद भी गर्मी में यहाँ पर ज़्यादा बहुत कुछ राहत जैसी चीज़ें हमें देखने को नहीं मिलेंगी। बहुत झमाझम बारिश जैसा सिचुएशन शायद यहाँ पर देखने को ना मिले। और उसके बाद जिस तरीके से मौसम ख़राब हो जाएगा, फिर बारिश, उसके अलावा वज्रपात, ओला वगैरह गिरेगा, तो उससे स्टूडेंट्स को यहाँ पर परेशानी हो सकती है और देखा जाए तो उनको काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी हो सकता है। खैर देखते हैं, इसका कोई रास्ता भी शायद निकाला जा रहा होगा, वो तो आने वाले वक्त में पता चलेगा। और उसको लेकर अगर कोई न्यूज़ निकल कर आती है तो मैं आपको यहाँ पर इन्फॉर्म कर दूंगा। जोहार।